सो फाइनली गाइस, जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे कि Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max के अंदर Miui 14 का अपडेट कब आएगा, तो आज यहाँ पर अपडेट जो रोल आउट होने स्टार्ट हो चुका है, जिसका वर्जन है 14.0.1.0 और साइज़ आप देख सकते हो 3.7 GB का ये अपडेट है, क्योंकि जो अपडेट आया है Android 13 के साथ आपको देखने को मिल जाता है। अबाउट में हम चले जाते हैं, ये रहा यहाँ पर, और देख सकते हो Miui 14.0.1.0 हमारे डिवाइस में इंस्टॉल्ड है और ये देख सकते हो ये रहा Android 13। जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे, तो आज भाई तारीख तो शायद तेरह तारीख है, शायद तेरह तारीख को ही अपडेट यहाँ पर आया, तेरह फरवरी को ये अपडेट आ चुका है। अब काफ़ी सारे लोग बोलेंगे हमारे डिवाइस में ये अपडेट नहीं है, हमको कैसे मिलेगा, सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा आज की इस वीडियो में। उससे पहले मेरा एक और चैनल है, वो है भाई Sumit Obroy 2.0, इस पर मैंने शॉर्ट वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया और अपडेट को मैंने सबसे पहले सबसे पहले लुक इसी चैनल पर डालता और काफ़ी सारी शॉर्ट्स भी आपको डेली की दो शॉर्ट्स मिलने वाली इस चैनल पे, तो जाके Sumit Obroy 2.0 को भी सब्सक्राइब कर लेना और Sumit Obroy भाई जो जिस चैनल पर आप वीडियो देख रहे हो, अगर आप नहीं हो तो उस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़ यार, दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लो। उस चैनल पर आपको टैक्स से रिलेटेड शॉर्ट वीडियो मिलेगी काफ़ी सारी, तो इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कर लेना। अब देखो गाइस, यहाँ पर मैं बताता हूँ, ये जो अपडेट है ये ग्लोबल का नहीं है, इंडिया का नहीं है, ये है भाई यूरोप का अपडेट, EU। देख सकते हो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर EU यानी कि यूरोप का अपडेट है। अब अपडेट कहीं का भी हो, बात सारी ये है कि Redmi Note 10 Pro Pro Max के अंदर अपडेट आ चुका है, तो धीरे धीरे सारे ही जो रीजन्स है उनके अंदर अपडेट आना स्टार्ट हो जाएगा। अभी क्या होता है कि सबसे पहले अपडेट जो वो ग्लोबल कंट्री में जाते हैं, यानी कि ग्लोबल में जाता है, फिर उसके बाद इंडिया में आता है। तो अभी सबसे पहले यूरोप में गया, फिर ग्लोबल में आएगा, फिर इंडिया में आएगा। तो कब आएगा उसका तो अभी अता पता नहीं, अपडेट आने के बाद एक हफ्ते बाद ही आ जाता है। लेकिन अभी जो आया है उसमें क्या क्या आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यही सेम फीचर जो आपको इंडिया में भी देखने को मिलेंगे, इस वजह से मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया। बाकी मैं आपको बता दूं, आपको ये इंस्टॉल नहीं करना, इसमें काफ़ी सारे बग्स वगैरह चल रहे हैं। ग्लोबल का अपडेट का जब आ जाएगा ग्लोबल में अपडेट, तब मैं आपको बताऊंगा उसमें क्या क्या फीचर्स मिले, वो सही कि नहीं सही। बट ये वाला जो रोम है EU वाला, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है कस्टम रोम रिकवरी यूज़ करते हैं उससे इसको इंस्टॉल करना चाहेंगे, बट मत करना, काफ़ी दिक्कत आएगी। अब यहाँ पर हम फीचर्स की हम बात करते हैं, क्या क्या आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले फीचर भाई देखो वो दिखा देता हूँ, तड़कता भड़कता फीचर वो है, यहाँ पर एडिशनल में जाओगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, यहाँ पर स्पेशल फीचर का जो ऑप्शन था वो यहाँ से गायब कर दिया गया, क्योंकि एडिशनल में ही सब कुछ यहाँ पर ऐड कर दिया गया। फ्लोटिंग विंडो, मेमोरी एक्सटेंशन, इसमें हम जाते हैं, अब देख सकते हो यहाँ पर आपको मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन यहाँ पर दो जी बी, तीन जी बी और पाँच जी बी तक देखने को मिलता है। तो पाँच जी बी में आपको दिखाता हूँ एक्चुअल में ये वर्क करता भी नहीं करता। तो हमने इसको किया और हमने इसको कर दिया रिबूट, तो इसको रिबूट होने देते हैं। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा डिवाइस रिबूट हो चुका है और अबाउट में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ डिटेल्स में, और यहाँ पर देख सकते हो six G B plus five G B अब आपको देखने को मिल जाता है। और ये देख सकते हो यहाँ पर हम चले जाते हैं इन्फॉर्मेशन में, यहाँ पर दिखाई देगा कि आपका जो मेमोरी एक्सटेंशन है वो पाँच जी बी तक इसने बढ़ा दिया। तो ये काफ़ी अच्छा है भाई, पहले ओनली फॉर दो जी बी तक बढ़ता था, लेकिन अब पाँच जी बी तक आप इसको बढ़ा सकते हो।
सिक्योरिटी पैच यहाँ पर आप देख सकते हो जनवरी का कर दिया गया वर्जन 4.0.1.0 और Android 13। इस पर आप टैप करोगे तीन चार बार तो यहाँ पर आप इसको चले आते हैं भाई, घड़ी में तेरह बजा देते हैं तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये चीज़ देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ और चीज़ की, तो सेटिंग आप देख सकते हो साइड साइड में पूरी की पूरी कलरफुल हो चुकी है, जो कि पहले ऐसे नहीं देखने को मिलती थी। दूसरा चेंज ये आपको देखने को मिलता है। तीसरे चेंज की हम बात करें, स्क्रॉल डाउन करते तो नया वाला कंट्रोल सेंटर ऑफिशियल ही आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और स्मार्ट डिवाइस का ऑप्शन है, यहाँ पर आप ऐड वगैरह कर सकते हो। ये देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे होम हो गया, एम आई होम हो गया, गूगल होम हो गया, ये सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रहा है, ये भी काफ़ी बढ़िया मेरे को देखने को मिला। बट यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें नहीं दी गई हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले हम चलते हैं पर सेटिंग में, यहाँ पर मोर में चले जाते हैं। ये है होम स्क्रीन सेटिंग, तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ मिलेंगी। इस पर आप जैसे टैप करोगे, अब यहाँ पर आप देख सकते हो क्लासिक है विथ ऐप ड्रॉ लाइट मोड, ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। लाइट मोड पर आप टैप करोगे तो लाइट मोड चालू हो जाएगा और ये भाई यहाँ पर जिस तरह से आपको यूज़ करना वो आप यहाँ पर कर सकते हो, ये चीज़ देखने को मिलती है। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये एनिमेशन वाला ऑप्शन तो आपको पहले से पता, बट थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट कर दिया गया, थोड़ा अब ज़्यादा अच्छा चल रहा है। लेकिन यहाँ पर आइकन साइज पे आप जैसे जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो बैकग्राउंड कलर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर आप टैप करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रे, यहाँ पर ब्लू है, ग्रीन है, पर्पल है, ब्राउन है, ये सब देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं आपको ग्रीन करके दिखाता हूँ, तो जैसे स्वाइप अप करेंगे तो ये देख सकते हो कलर यहाँ पर मटेरियल यूआई गूगल वाला यहाँ पर देने की पूरी पूरी कोशिश की गई है इन्होंने। यहाँ पर आप देख सकते हो, पहले तो हम सेटिंग से जाके इसको बंद कर देते हैं जिससे कि आपको सही तरह से दिखाई दे। तो सारे ही एप्लीकेशन में ये वर्क नहीं करता, बट जो भी गूगल के एप्लीकेशन है उनको ये मटेरियल यूआई में कन्वर्ट कर देता है। देख सकते हो क्रोम गूगल का, कॉन्टैक्ट गूगल का, गूगल ड्राइव, यहाँ पर जीमेल, ये सारी चीज़ जितनी भी गूगल की वो सारे आइकन जो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है, ये ठीक है। बट जो MIUI के डायल यानी MIUI के जो आइकन्स हैं उनको ये चेंज नहीं करता, ये चीज़ है। बाकी यहाँ पर मैं और चलता हूँ, यहाँ पर होम में जाता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हो ये रहा, यहाँ पर अब दूसरे कलर को हम चेंज कर लेते हैं। मान के चलो हम यहाँ पर पर्पल पे कर देते हैं, पर्पल पे गए। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कलर देख सकते हो किस तरह से पर्पल की तरह चेंज हो चुका है, सारे सारे पर्पल हो चुके हैं। ये भी आप रख सकते हो, वरना आपका जो नॉर्मल है वो भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि नॉर्मली रहता है कलरफुल। तो आप इस पर टैप करके ब्यूटी यहाँ पर डिफॉल्ट कर सकते हो, यानी कि जैसा है वैसा ही रहेगा। बाकी इसमें देख सकते हो एक दो तीन चार चार कलर्स दिए गए। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगा, एक अच्छा यहाँ पर इन्होंने फीचर डाला है जो कि मेरे को ठीक ठाक लगा। बाकी सब कुछ सेम टू सेम है, iOS वाला आपको देखने को नहीं मिलेगा। कभी आप सोचो iOS वाला अपडेट के बाद आ जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये चेंज इसके अंदर देखने को मिलता है। अब अगले चेंज की हम बात करते हैं, यहाँ पर सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर एडिशनल में ही जाओगे आप तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ये जो फ्लोटिंग विंडो देखने को मिलता है, इसमें जाने के बाद स्लाइड बार का अब ऑप्शन देखने को मिलता है। पहले क्या था स्लाइड बार आपको स्पेशल फीचर में देखने को मिलता था, लेकिन अब यहाँ पर आपको स्लाइड बार फ्लोटिंग विंडो के अंदर देखने को मिलेगा। और इस फ्लोटिंग यहाँ पर स्लाइड बार जो इसमें आप, आप दो एप्लीकेशन को एक साथ ओपन कर सकते हो। देख सकते हो प्रेस एंड होल्ड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टैप एंड होल्ड करके आप कहीं भी रख सकते हो। लेकिन अब देख सकते हो मैंने मान के चलो यहाँ पर Facebook ओपन कर लिया और यहाँ पर जाके गैलरी को भी ओपन कर लिया। तो आप अभी आप ट्राई कर सकते हो, अगर आप MIUI 13 के अंदर हो तो दो एप्लीकेशन एक साथ ओपन नहीं होती, अब दो एप्लीकेशन अब एक साथ आप ओपन कर सकते हो। तो ये मेरे को काफ़ी बढ़िया फीचर लगा। और जैसे ही मैंने होम पे किया, एक इधर आ गया, एक इधर आ गया, इस पर मैं टैप करूँगा ये ओपन हो जाएगा, इस पर मैं टैप करूँगा ये ओपन हो जाएगा। तो ये चीज़ देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। और एक और चीज़, जैसे हम यहाँ पर जाते हैं इस पर टैप इन करेंगे, स्प्लिट स्क्रीन का जो ऑप्शन है ये भी वापस आ चुका है, कुछ कुछ डिवाइस में गायब हो गया था, तो इसमें भी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगी। बाकी फ्लोटिंग विंडो जो है आप यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हो। कुछ और चीज़ की हम बात करें तो गैलरी में हम चलते हैं। गैलरी में अब यहाँ पर आप देख सकते हो किसी भी पिक्चर को आप एडिट पे टैप करोगे और यहाँ पर जाओगे एआई में, इस यहाँ पर इरेज के बटन में जाओगे तो अब यहाँ पर आपको शैडो रिमूव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप रिमूव लाइन, रिमूव पीपल तो कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर रिमूव शैडो भी कर सकते हो। तो जब आप इसको पहली बार ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा, किस तरह की आप शैडो जो वो हटा सकते हो। पिक्चर वगैरह हम क्लिक करते हैं, जैसे कि मैं इसका पिक्चर यहाँ पर क्लिक करूँगा, साइड में जो शैडो वगैरह आती है इसको आप रिमूव कर सकते हो इसकी मदद से। तो ये काफ़ी सही है, ओनली फॉर ये फूड पे वर्क करता है, अभी सब चीज़ पे नहीं है, धीरे धीरे ये सब चीज़ पे वर्क करने लग जाएगा। तो ये चीज़ देखने को मिलती है। बाकी कुछ और चीज़ बात करते हैं, यहाँ पर एक दो चीज़ का इंप्लीमेंट है। बाकी देखो अपडेट इंडिया में आएगा तब और अच्छे से मैं रिव्यू करूंगा, बट जो जो मेरे को अलग दिखा वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। कैमरे में आप जाओगे, कैमरे में आप देख सकते हो कैमरा नया यहाँ पर कर दे गया। अब यहाँ पर देख सकते हो फोटो के बगल में वीडियो है, वीडियो के बगल में डॉक्यूमेंट है, बट पहले ऐसा नहीं था। ये चीज़ भी थोड़ा सा इसमें सही किया गया। और प्रोटेक्ट वाटरमार्क ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और कैमरे में कोई दिक्कत नहीं, मेरा कैमरा जो है फ्रंट एंड बैक दोनों ही दोनों ही अच्छी तरीके से चल रहा है, कोई भी कैमरे की दिक्कत नहीं हुई है। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है अपडेट करने के बाद कैमरा वगैरह डेड हो जाता है, बट इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट इंडिया में अपडेट आएगा तब देखने वाली बात रहेगी। अब देखो ये सारे कुछ फीचर्स इसके अंदर देखने मिल जाते हैं। और फीचर्स की हम बात करें तो इसके अंदर जो वॉलपेपर्स है वो सारे के सारे आपको Miui 14 वाले देखने को मिल जाएंगे। अब हम यहाँ पर चले जाते हैं वॉलपेपर्स में, देख सकते हो ये रहे सारे यहाँ पर Miui 14 के वॉलपेपर्स, ये आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ देखने को मिलता है इस अपडेट के अंदर। बाकी देखो फुल रिव्यू वीडियो तो यही है, क्योंकि अपडेट जो है अभी अलग ही कंट्री में गया, यूरोप वर्जन है इसका, बाकी ग्लोबल में या फिर इंडिया में आएगा अच्छे से रिव्यू करेंगे कि ग्लोबल वाला अपडेट ही इंडिया का होता है। तो जो जो मेन था वो मैंने आपको बता दिया। बट अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ ऐसे फीचर्स की जो कि भाई Miui 14 के हाईलाइटेड थे। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर हम टैप करते हैं, कोई भी सेट आइकन वाला जो ऑप्शन है वो आपको देखने को नहीं मिलता। वो कैसा, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा यहाँ पर Miui 14 जो कि चाइना के अंदर है। ये जो आइकन के साइज है इस पर हम टैप करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर विजिट और आइकन एडिट एडिट आइकन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ जो भाई भाई चाइना में ही रखते हैं ये और बाकी बाहर फीचर्स देते नहीं है। देख सकते तो इस पर टैप कर रहा कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा है। दूसरा चीज़ यहाँ पर हम टैप करते हैं विजिट, तो विजिट आप देख सकते हो वही पुराने वाले हैं, लेकिन जो नॉर्मल चाइना के अंदर अपडेट गया है ये देख सकते हो यहाँ पर मैं आपको चाइना में विजिट पे हम टैप करते हैं, पूरा विजिट सेक्शन ओपन होता है। तो चाइना के अंदर ये सारे फीचर्स देते हैं, इंडिया और ग्लोबल में कुछ भी फीचर्स नहीं, नहीं देते। और ये देख सकते हो तो दो चीज़ आपको ये देखने को मिल जाती है, ये इस तरह के विजिट जैसे कि इसमें लगे हुए हैं, बट ये कैसे हैं कैसे नहीं, ऑटोमेटिक आए। अगर आप इनको रिमूव कर दोगे तो अता पता नहीं कि दोबारा कैसे आएंगे। एक और चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हो सिस्टम के एप्लीकेशन अभी भी इसके अंदर अनइंस्टॉल नहीं हो रहे हैं। देख सकते हो यहाँ पर डिसेबल का ऑप्शन है, अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन नहीं है। वहीं पर आप देख सकते हो ये रहा Miui 14, ये तो Miui 13 में ही आ गया था, बट यार पता नहीं भाई क्यों नहीं देते। तो मान के चलो ये है भाई यहाँ पर नोट एप्लीकेशन, इसका अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन आ रहा है, बट वहीं पर हम इसकी बात करें नोट एप्लीकेशन की तो ये अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो यही सेम चीज़ है भाई, यही सारे फीचर्स जो भी मैंने आपको अभी दिखाए, जब इंडिया में अपडेट आएगा सेम यही चीज़ आएगी। बाकी तो जो भी नहीं आएगा इंडिया में वो मैं आपको बता दूंगा। यही एक वीडियो बनाई थी, मैं सोची आपको बता दूँ क्या क्या आपको देखने को मिलेगा इंडिया वाले अपडेट में, तो यही सेम चीज़ मिलेगी। बाकी इंडिया में जब अपडेट आएगा उसकी एक अलग से वीडियो आएगी, तो बेंचमार्क, इसको B G M I ninety plus, बहुत सारी चीज़ें हम टेस्ट करेंगे। और इसके अंदर कोई भी MIUI dialer नहीं आया है, गूगल का ही डायलर है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी, अगर कुछ पूछना कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।